साथियों, और आपकी डिमांड पर लेकर आया हूँ मैं SSC GD का कट ऑफ। जी हाँ साथियों, बिल्कुल सटीक कट ऑफ में लेकर आया हूँ। काफ़ी बच्चों में ये डाउट था कि सर कट ऑफ कितना जाने वाला है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, हम लोग फिजिकल करें या ना करें। तो दोस्तों पहले तो आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं कि आपकी एग्जाम हो चुकी है और उम्मीद है सभी बच्चों की यहाँ पर एग्जाम बहुत अच्छी रही होगी। कुछ डेटा को मैंने यहाँ आपके सामने बोर्ड पे कलेक्ट किया है, उस पर थोड़ा सा फोकस करना, न, थोड़ा नज़र डालना और उसके बाद में यहाँ पर देखो सभी राज्य मैंने आपके सामने यहाँ पर लिखे हुए हैं, हरियाणा, राजस्थान, यूपी, बिहार, दिल्ली, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, यहाँ पर लक्षद्वीप और साथ में आपका झारखंड। दोस्तों ये रेड जोन वाले राज्य है, यानी कि जहां का कट ऑफ सबसे अधिक यहाँ पर जाता है दोस्तों। तो थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर इसके आंकड़े पे नजर डालते हैं कि इसका फिजिकल कब होगा, है ना। थोड़ा सा मैं यहाँ लिख देता हूँ कि आखिर इसका फिजिकल कब होगा। तो देखिए ये जो अभी एग्जाम हुई है इसका फिजिकल होगा, आपका ध्यान रखिएगा, अप्रैल के लास्ट वीक, अप्रैल लास्ट और मई के फर्स्ट वीक में। इस बीच में आपका फिजिकल यहाँ पर 100% कंप्लीट करा दिया जाएगा। कारण यह है क्योंकि नई वैकेंसी यहाँ पर जो है दोस्तों आ रही है, न्यू वैकेंसी यहाँ पर आ रही है और न्यू वैकेंसी कब आ रही है आपकी अगस्त में। तो अब आप अंदाजा लगा लो कि यहाँ पर आपके मई के बाद में जून, जुलाई, अगस्त, केवल दो महीने यहाँ पर बचे हैं और उसमें बच्चों का यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल, उसके बाद ज्वाइनिंग भी देनी है। तो यानी कि अप्रैल के लास्ट में और यानी कि मई के फर्स्ट वीक में आपका फिजिकल यहाँ पर कंप्लीट करा दिया जाएगा। अब किन बच्चों को फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए और किन बच्चों को ये लगता है कि अब हम सेफ जोन में हैं, तो आइए हम लोग कुछ आंकड़े पे नजर डालते हैं। तो जैसे अभी मैं 2024 की बात करूं तो टोटल वैकेंसी थी 26,146, यानी कि जो पद थे अभी कितने थे 26,146 और कुल कितने विद्यार्थियों ने फॉर्म अप्लाई किया था ध्यान रखना है सैंतालीस लाख पैंतालीस हजार पांच सौ एक। दोस्तों ध्यान रखना है कितने सैंतालीस लाख बच्चों ने फॉर्म को अप्लाई किया था। अगर मैं 2023 से ऊपर की अगर मैं बात करूं, यानी कि मैं आपके सामने ले लेता हूं, ये आपको ध्यान रखना है फिजिकल वाला मैं यहां पर इसको मिटा रहा हूं। अगर मैं 2021 के आंकड़े को लूं बच्चों, यहां से 2021 में ध्यान रखना है, तो यहां पर कुल जो वैकेंसी थी वो आप मान के चलिए यहां पच्चीस हजार प्लस पद यहां पर आपके थे, ठीक है। और इसमें जो बच्चों ने अप्लाई किया था, ध्यान रखना है, जो बच्चों ने यहां पर अप्लाई किया था बहत्तर लाख विद्यार्थियों ने फॉर्म को अप्लाई किया था। बात आगे की समझ में। अगर मैं आपसे यहीं पर 2022 की बात करूं तो ध्यान रखना है पचास हजार से अधिक पद यहां पर निकाले गए थे और उसमें चौवन लाख विद्यार्थियों ने, चौवन लाख से प्लस में विद्यार्थियों ने यहां पर क्या किया था, इस परीक्षा के लिए फॉर्म को अप्लाई किया था। समझ में आ रहा है? 2021 के आंकड़े बता रहा हूं, पच्चीस हजार पद थे, अप्लाई किया था बहत्तर लाख विद्यार्थियों ने। 2022 की बात करूं तो पचास हजार पद थे और अप्लाई किया था चौवन लाख विद्यार्थियों ने, ठीक है। इसी के साथ वर्तमान की 2023-24 की मैं बात करता हूं तो यहां पे आप देखेंगे कि वैकेंसी थी छब्बीस हजार एक सौ छियालीस और यहां पर अप्लाई किया बच्चों ने सैंतालीस हजार, सैंतालीस लाख, माफ कीजिएगा, पैंतालीस हजार पाँच सौ एक जो है यहाँ पर विद्यार्थियों ने फॉर्म को अप्लाई किया था। क्लियर है? अब बात करते हैं यहाँ से नेगेटिव मार्किंग की। तो नेगेटिव मार्किंग में गुड न्यूज यहाँ पर यह है आप सभी बच्चों के लिए एक बटा आठ यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग की गई है। मतलब क्या है कि आठ प्रश्न यदि आपके गलत होंगे तो एक प्रश्न आपका वहां पर नंबर खाएगा। मतलब एक प्रश्न अगर आपका गलत है तो जैसे समझिए मेरी बात को ध्यान से, आठ प्रश्न यदि आप गलत टिक करके आते हैं तो आपका एक नंबर कटेगा। समझ में आ रहा है? मतलब एक बटा चार ना होके कितना है, एक बटा आठ। तो ये आप सभी के लिए बहुत अच्छी बात है कि अगर आपने कहीं बाई चांस आपको लगा है कि पांच सात प्रश्न पे हमें डाउट है तो आप निराश ना होइए, विश्वास रखिए और बहुत अच्छी बात है आप सभी के लिए कि यहाँ पर आपको नंबर पूरे पूरे मिलने वाले हैं, यानी कि आठ प्रश्न गलत होंगे तो ही आपका एक नंबर यहाँ पर जाने वाला है। ठीक है, अब बात करते हैं आपका, देखिए लेवल की हम बात करें तो इस बार 2024 की जो एग्जाम हुई है SSC GD की हम बात करें तो ध्यान रखिएगा कि यहाँ का जो लेवल है इस बार काफी आसान रहा है, इजी लेवल की यहाँ पर एग्जाम रही है। जैसे कुछ सेंटर पे मैं खुद गया हूँ, हमारे बच्चे खुद एग्जाम देने गए हैं, तो बच्चों का यह कहना था सर कि लेवल बहुत यहाँ पर ईजी इस बार का रहा है। तो यानी कि आप ये अंदाजा लगा के रखें कि आप ये ना सोचे कि कट ऑफ ज्यादा जाने वाला है। दोस्तों अभी जो है ये फिजिकल के लिए कट ऑफ है, इसके बाद जो फाइनल कट ऑफ आएगा फिजिकल एड होके, वो चीजें अभी यहाँ पर अलग है। तो जिन बच्चों का जीके, जैसे हमेशा मैं कहता हूं आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो तो आपका जीके, जीएस और करंट अफेयर्स ये थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। मैथ्स, रीजनिंग, हिंदी वगैरह जो है ये नॉर्मल रहता है, सभी एग्जाम में आप लोग इसको क्लियर जो है पढ़ते हैं और वैसे ही पैटर्न सभी एग्जाम में पूछा जाता है। जीके, जीएस और करंट अफेयर इसका काफी खेल होता है बेटो, ठीक है ना बच्चों। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि SSC GD का जो लेवल था अभी 2024 का थोड़ा सा आसान था। अब मैं आपके सामने बात करता हूं कि ये जो रेड जोन वाले एरिया है, रेड जोन वाले जो आपके राज्य है, यानी जहां का कट ऑफ थोड़ा सा हाई जाता है, वो देखिएगा आप। तो हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, नई दिल्ली, हमारा प्यारा मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, लक्षद्वीप समूह और आपके झारखंड, ध्यान रखना है छोटा नागपुर का पठार, ये है आपके रेड जोन वाले एरिया, यानी कि यहां इन राज्यों का कट ऑफ हमेशा से सबसे अधिक जाने वाला है। अब आइए नजर डालते हैं कि आखिर कट ऑफ जाएगा कितना। तो अनरिजर्व की हम बात करें, यानी कि यूआर की जनरल की हम बात करें बच्चों, तो 130 जिन बच्चों के, ध्यान रखिएगा आप पांच नंबर पीछे भी आ जाओ कोई बुराई नहीं है, ठीक है। 125 से 130 के बीच में या इससे ऊपर जिन बच्चों के लिए है, बिल्कुल वो निश्चिंत होकर फिजिकल की तैयारी करें। अब जो बोलता है कि भैया 140 पे जाएगा, 150 पे जाएगा, तो जिसको उन पे विश्वास हो मत करो फिजिकल की तैयारी, ठीक है ना। एस टी एस सी वाले बंदा जिनका अभी एमपी कांस्टेबल में हुआ है, उन्होंने यही गलती की थी और मैं हमेशा से उनको बोलता रहा हूं फिजिकल की तैयारी आप करते रहो, और 60 नंबर पे उनको उठा लिया फिजिकल पे। ईडब्ल्यूएस की बात करूं तो ईडब्ल्यूएस और ओबीसी को मैं यहां पर इक्वल लेकर चल रहा हूं। तो ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का 123 आपके नंबर है, आराम से आप फिजिकल की तैयारी करें। आप पीछे भी आ सकते हैं, 118, 115 पे आप आइए, आराम से आपका सिलेक्शन हो रहा है।
यदि हम एससी की बात करें बच्चों तो 111 नंबर, यानी कि अगर मैं आपसे सीधा सीधा राउंड फिगर में बोल दूं कि यदि जिन बच्चों के एस टी एस सी वाले बंदों के यदि 100 प्लस में मार्क्स है तो वो बे, बेझिझक निश्चिंत होकर फिजिकल की यहाँ पर तैयारी करें। उसके बाद मैं एसटी की बात करूं बच्चों तो 102 नंबर, मैंने अभी आपसे बोला है जिनके 100 प्लस में एस टी एस सी वाले बंदे हैं वो आराम से फिजिकल की यहाँ पर तैयारी करें और निश्चिंत होकर तैयारी करें। मतलब आपको डबल लेकर तैयारी करना है कि जिनके 50 है तो 100 हो गए, जिनके 80 मान लो जिसके 60 है तो उनके 120 हो गए, ठीक है ना। तो इस तरह से आपको यहाँ पर फिजिकल की तैयारी करना है। तो अप्रैल के आखिरी और मई के फर्स्ट वीक में आपका फिजिकल है। जैसे ही फिजिकल की डेट हमारे सामने आती, और भी आपके अगर कोई डाउट हो, आपको इनमें से किसी प्रश्न के ऊपर आपको वीडियो चाहिए, है ना, कोई आपकी क्यूरी है तो कमेंट ज़रूर करिएगा, है ना। ऑन स्क्रीन मेरे कॉन्टैक्ट नंबर दे रखे हैं तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कोई भी इंक्वायरी आपको हो। और नई वैकेंसी अगस्त में आ रही है तो ढेर सारी शुभकामनाएं आपके फिजिकल के लिए। Wish you all the best. अच्छे से आप तैयारी करें, हाथ पैरों की आप केयर करें, क्योंकि हाथ पैर अगर सही सलामत है तो फिजिकल हमारा क्वालिफाई होगा। चलिए मुझे इजाज़त दीजिए और मिलते हैं एक नए अगले सेशन में, धमाकेदार सेशन में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।